Hello dosto, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ Vivek Rana स्टॉक्स चैनल पर दिल से। अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ में जो वो लाल कलर का बटन होगा उसको क्लिक करके सब्सक्राइब करोगे, जैसे आपको पता ही है, और बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। और साथ में ही आप हमें टेलीग्राम में फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, इंस्टा में भी कर सकते हो। तो बात करेंगे vikas multicorp ltd share के बारे में, क्या Latest News चल रही है और आज स्टॉक में पहला लोअर सर्किट लग चुका है। ठीक है, मार्केट नीचे गिरी, vikas multicorp नीचे गिरा। ठीक है, और आपको याद होगा बहुत क्लियर वर्डों में कहा है मैंने कि शॉर्ट टर्म में इसमें बाय में हमारा एक्टिवेट हुआ है, मतलब हम इसको बाय करेंगे शॉर्ट टर्म में, लेकिन लॉन्ग टर्म में स्टॉक हमारा सेल ही है। तो मैं अपने वर्डों में टिका रहूँगा, जो बोला है मैंने वही मैं अभी भी बोलूँगा। ठीक है, तो शॉर्ट टर्म का मतलब स्टॉक को हमने, मैंने, हमने, आपका मुझे नहीं पता, ठीक है, मैं आपको अपना बता देता हूँ, तीन रुपये साठ पैसे और तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास मैंने स्टॉक को बाय किया है। ठीक है, और मेरा स्टॉप लॉस है दो रुपये अस्सी पैसे के आसपास। ठीक, जो पूरा आपका जो उसने लास्ट मंथ एक बाउंस लगाया था, ठीक है, ये दो रुपये पचानवे पैसे है वैसे तो, लेकिन मैं दो रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस लेके चल रहा हूँ, राइट। तो देखते स्टॉक में क्या होता है। आज लगा पहला लोअर सर्किट, तो अगर लोअर सर्किट लगा है तो डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब भी आप किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो या ट्रेडिंग करते हो या स्विंग ट्रेडिंग करते हो तो आपको अपना रिस्क पता होना चाहिए। ठीक है, इसलिए कहा जाता है कि मार्केट में सिर्फ एक काम चीज़ काम करती है, वो होता है लॉस, कि आपको अपना लॉस मालूम होना चाहिए कि आप जब किसी स्टॉक में एंट्री ले रहे हो तो कुछ मत ध्यान रखो दिमाग में, सिर्फ अपना लॉस को ध्यान रखो। और मुझे पता है कि मेरा इस स्टॉक में लॉस कितना है। ठीक है, तो इसलिए बोला जाता है सबसे पहले मनी मैनेजमेंट को फॉलो करो, जिसको मैं बार बार आपको बोलता रहता हूँ। ठीक है भाई, तो मैं आपको दिखाता हूँ स्टॉक में आज का कामकाज और आज इसमें क्या हो सकता है फ्यूचर में, ये भी एक बार हम देख लेंगे चार्ट के माध्यम से। तो कुछ समझ आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, नहीं समझ आएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में। दोस्तों बोलना चाहूँगा, अभी लास्ट में शेयर करूँगा इसका स्टॉक का, मतलब वो करूँगा चार्ट व्यू, तो डेफिनेटली उसको देख लेना। मुझे लगता है स्टॉक एक बाउंस कर सकता है। ठीक है, तो मैंने जो आपको स्टॉप लॉस बताया, मैं तो उसी स्टॉप लॉस में एग्जिट करूँगा, पहले मैं स्टॉप लॉस में पहले मतलब नहीं काटने वाला मैं। ठीक है, क्योंकि भैया जो मेरी स्ट्रैटेजी है, जो मेरी आप बोल सकते हो वे ऑफ ट्रेडिंग बोल सकते हो या वे ऑफ स्विंग ट्रेडिंग है, तो मैं उस तरीके को कभी बदल, बदल नहीं सकता हूँ, मैं उसको हमेशा फॉलो करता हूँ। तो इसलिए मैं स्टॉक में अपना स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करूँगा, मार्केट यहाँ से दस हज़ार भी आ जाए मुझे मतलब नहीं। ठीक है, जब तक मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं हो जाता vikas multicorp share में, मैं स्टॉक से हिलने वाला नहीं हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो आज का कामकाज vikas multicorp share में राइट, अभी आपको डेट दिख रही होगी ऊपर सत्रह मार्च की, ठीक है। जैसा आपको पता है स्टॉक लोअर सर्किट के आसपास क्लोज हुआ है, ठीक है। तो सब सेलर्स इसमें एक्टिवेट है, मतलब आप बोल सकते हो कि जो लूज हैंड है स्टॉक से निकल रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों यही होता है मार्केट में, कभी भी किसी स्टॉक में बड़ी रैली आने से पहले जो लूज हैंड होते हैं उनको पहले आउट करवाया जाता है, उसके बाद उनको हाई लेवल्स में फंसाया जाता है, ठीक है। ये साइकोलॉजी है, ठीक है। आपको दिखाया तो ऐसा जाता है कि स्टॉक गिरने वाला है, लेकिन वो गिरता नहीं है, वहाँ से यू टर्न लेके ऊपर चले जाता है और फिर, फिर आप लोग उसको चेज़ करते हो। जब वो आपके आंखों के सामने स्टॉक ऊपर जा रहा होता है ना, तब आप बोलते अरे बाय कर लूँ, अरे बाय कर लूँ, तो आप उस, उस चक्कर में हमेशा फंस जाते हो, ठीक है, क्योंकि आप स्टॉक को चेज़ करते हो। स्टॉक को कभी चेज़ नहीं करना है, आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, मनी मैनेजमेंट का, ठीक है। जितनी परसेंट आपकी कैपिटल है उसका टू परसेंट इन्वेस्ट करो किसी एक स्टॉक में, ठीक है, बस इससे ज़्यादा मत करो, ठीक है। कोई भी बड़ा प्लेयर, ठीक है, बड़े से बड़े व्यक्ति का नाम ले लो, सब इस रूल को फॉलो करते हैं। मैं तो दो परसेंट कह रहा हूँ आपको, लोग तो सिर्फ एक परसेंट फॉलो करते हैं, एक परसेंट का रूल है, मतलब उनकी जो भी कैपिटल है सिर्फ एक परसेंट कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी भी स्टॉक में, उनका ये रूल होता है। और मैं आपको दो परसेंट बोल रहा हूँ, ठीक है। तो भाई बात को समझो, जब सब व्यक्ति यूज़ कर रहे हैं तो आप पीछे क्यों हो, आप भी यूज़ करो। दोस्तों आप देख सकते हो फिफ्टी सिक्स परसेंट के आसपास के लोग होल्डिंग घर लेके गए आज भी, ठीक है। और आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है सिक्सटी फाइव लाख क्वान्टिटी ट्रेड की गई है आज, ठीक है। में कामकाज आज हुआ है, उसमें से थर्टी सिक्स लोग, थर्टी सिक्स लाख लोग घर लेके गए स्टॉक की क्वांटिटी होल्ड करके, ठीक है। तो अब एक बार देख लेते हैं कि स्टॉक का चार्ट में मुझे क्या दिख रहा है। तो एक बार चार्ट खोल देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने ये वॉल्यूम कैंडल में इसको कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। एक वॉल्यूम कैंडल होती है, आपको वहाँ मिल जाएगी। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर ये वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ था, स्टॉक ऊपर गया। यहाँ पर एक थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो लास्ट डे में वॉल्यूम का सेल का, सेल की तरफ का ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है। इसी वजह से आज इसका लो जैसे ब्रेक हुआ, स्टॉक नीचे की तरफ गिर गया। लेकिन मैं आपको बोल देना चाहता हूँ, ये जो आपको वॉल्यूम ब्रेकआउट दिखा था ये एरिया, मुझे लगता है स्टॉक यहाँ से ही बाउंस करेगा, या ये निकल गया था तीन रुपये दस पैसे के आसपास और तीन रुपये पाँच पैसे के आसपास। तो डेफिनेटली यहाँ से स्टॉक एक, एक बाउंस कर सकता है तीन रुपये दस पैसे के आसपास। अगर आपकी हिम्मत होगी तो बाय कर लेना, हिम्मत नहीं होगी तो मत करना। मैं खुद उसको अब एवरेज नहीं करूँगा, ठीक है। मेरा एक बार एवरेज हो चुका है, अब मैं इसको एवरेज आउट नहीं करूँगा। अब मैं सीधा स्टॉप लॉस का वेट करूँगा दो रुपये अस्सी पैसे का, ठीक है। दो रुपये अस्सी पैसे या दो रुपये पचासी पैसे का मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। जैसे वो स्टॉप लॉस जाएगा मार्केट में मैं एक जी टी डी ऑर्डर होता है, ठीक है, उसको प्लेस कर दूंगा, ऑटोमेटिक मेरा ऑर्डर कट जाएगा मार्केट में। तो आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने स्टॉक को बाय किया तो डेफिनेटली आपको भैया सेल कर देना चाहिए दो रुपये अस्सी पैसे के आसपास। और जो, जो मैंने आपको, मैं देखो वैसे तो मैं आपको बोलता नहीं हूँ बाय करने के लिए, लेकिन बहुत सारे लोग बाय कर लेते हैं, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आप सोच, अगर आपने स्टॉक को ऊपर के लेवल से बाय किया है आठ रुपये नौ रुपये, तो, तो अगर आप सोच रहे हो कि एवरेज करूँ तो भाई यहाँ तो एक बार एवरेज कर सकते हो, लेकिन हाँ, लेकिन मैंने आपको जैसे बोला कि लॉन्ग रन के लिए स्टॉक अच्छा नहीं है, शॉर्ट टर्म में स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा था इसलिए मैंने खुद स्टॉक को बाय किया था। लॉन्ग रन में मैं स्टॉक को सेल ही करके चलूँगा, ठीक है। लॉन्ग रन में मुझे इसका कोई फ्यूचर दिखता नहीं है, बाकी अगर आपको दिखता है तो आपको आपकी मर्जी, ठीक है भाई। तो भाई इस वीडियो में इतना ही, वीडियो समझ आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बाकी देखते हैं अगले वीडियो में। चलो बाय बाय।